नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Railway NTPC के 4 जनवरी 2021 के शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 के टोटल 80 क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे दोनों शिफ्ट के 40-40 क्वेश्चन होते हैं, तो टोटल 80 क्वेश्चन के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए ये वीडियो। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके आ, हम हमें प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब खत्म हुई थी? तो अठारह सौ अंठावन में। अगर पूछा जाए कब शुरू हुई थी तो अठारह सौ सत्तावन में, ठीक है। आगे देखिए, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो नर्मदा नदी पर है सरदार सरोवर बांध। आगे देखिएगा, आरटीआई एक्ट जो है, राइट टू इंफॉर्मेशन, ये कब आया था आरटीआई एक्ट? तो 2005 में आरटीआई एक्ट को लाया गया था। सुकन्या समृद्धि योजना किसने से, कब शुरू हुई, कब शुरू की गई थी? तो ये सुकन्या समृद्धि योजना प्रधानमंत्री मोदी ने शुरू की थी और 2015 में इसकी शुरुआत हुई थी। आगे देखिएगा, कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी थे, जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी थे, ये कब हुआ था? तो 1924 में हुआ था, ठीक है। आगे देखिएगा, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी। गांधी सागर डैम कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित है गांधी सागर डैम। आगे देखिए, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये रिपीटेड क्वेश्चन है। उसके बाद पूछा गया कि यूनेस्को में टोटल कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? तो ये हो जाएगा 1121 हो जाएगा। और भारत में पूछा जाएगा कि भारत में यूनेस्को का कितना वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? तो 38 है, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा, अभी हम देख रहे थे, हम्म, ठीक है, जिसमें से 30 क्या है कल्चरल है, 7 क्या है नेचुरल है और एक क्या है मिक्स साइट है। पोखरण परमाणु परीक्षण का नाम क्या था? तो स्माइलिंग बुद्धा। और ये कब हुआ था? पहला वाला पोखरण जो हुआ था दो बार हुआ है, एक पोखरण 74 में हुआ था और एक के 98 में हुआ था, ठीक है, स्माइलिंग बुद्धा हो गया। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो सांची का स्तूप बनवाया था अशोका ने बनवाया था, अशोक ने बनाया था, सम्राट अशोक ने बनवाया था। अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो 14 फरवरी उन्नीस सौ पंद्रह सौ छप्पन को पंजाब के कलनौर में हुआ था अकबर का राज्याभिषेक, ये पूछा जा सकता है। और उसका जन्म हुआ था 1542 में, अक्टूबर में शायद उसका जन्म हुआ था। आगे देखिएगा, 15 अक्टूबर को शायद जन्म हुआ था उसका। सबसे पहले हाई कोर्ट कहाँ बनाया गया था? तो कोलकाता में सबसे पहला हाई कोर्ट बनाया गया था। आगे, when was a INSAT INSAT one B missile launch, INSAT one B missile को कब लॉन्च किया गया था? तो 1983 को इनसैट वन बी मिसाइल को लॉन्च किया गया था। ये इसको मैं कैपिटल में लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मिसाइल का नाम है INSAT one B. INSAT one B missile को 1983 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिएगा इनसैट वन बी, अब ठीक है। आगे देखिएगा question number 15, pH value of human blood, मानव रक्त का पीएच वैल्यू कितना होता है? तो 7.35 से लेके 7.4 तक। एशिया में पहला ओलंपिक खेल कहाँ हुआ था? मतलब पहला ओलंपिक खेल एशिया के किस देश में हुआ था? तो जापान के टोक्यो में 1964 में हुआ था, ये भी पूछा जा सकता है। किस वर्ष ओलंपिक खेल में भारत भाग लिया था? तो 1900 में भाग लिया था। अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक की शुरुआत हुई थी। जो पहला ओलंपिक हुआ था वो एथेंस में हुआ था। आगे देखिए, अर्जुन अवार्ड 2020 किनको मिला था? ऑप्शन दिया गया था, उनके हिसाब से आपको बताना था। मैं बता देता हूँ कि इसकी शुरुआत कब हुई थी। 1961 में इसकी शुरुआत हुई थी अर्जुन अवार्ड, और ये खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। खेल में सबसे ऊंचा जो अवार्ड होता है वो राजीव गांधी खेल रत्न होता है, ठीक है ना। आगे देखिए, बाइल जूस का संबंध कौन से ऑर्गन के साथ है? तो ये हो जाएगा लीवर के साथ है। ये क्वेश्चन को रिपीट किया गया है। पहली सबसे कम उम्र की महिला जिसे नोबेल पुरस्कार मिला था, तो 17 साल के एज में मलाला यूसुफाई को मिला था शांति के लिए, और उनके साथ मिला था भारत के एक कैलाश सत्यार्थी को, उनको भी नोबेल पुरस्कार मलाला यूसुफाई के साथ ही मिला था, जो कि इंडिया के, और मलाला यूसुफाई कहाँ की है? पाकिस्तान की है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो साइमन कमीशन भारत है 1927 या 1928 में आया था। आगे देखिए, 1928 ही आप लोग लगाइएगा, 1928 में आया था, अंतिम अंतिम में आया था 27 में, पारित किया गया होगा 1928 में। आगे देखिएगा, संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था? तो 1951 में पहला संशोधन किया गया था संविधान में। मच्छर काटने से कौन सा बीमारी होता है? ऑप्शन के हिसाब से आपको लगाना था। आगे देखिए, आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषा है? तो 22 अनु, आठवीं शेड्यूल में कितनी भाषा है? तो 22 भाषा है। आगे देखिए, चींटी के डंक में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो सभी को पता है कि फॉर्मिक एसिड पाया जाता है चींटी के डंक में। जामा मस्जिद, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो 1650 से 1650 में शाहजहां ने इसका निर्माण शुरू किया गया था, और इसका निर्माण जो कंप्लीट हुआ था 1656 में इसका निर्माण कंप्लीट हुआ था। आगे देखिए, ब्लूटूथ का आविष्कार किसने किया था? उन्नीस सौ चौरानवे में हार्टसन ने किया था ब्लूटूथ का आविष्कार, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। प्रोजेक्ट बाघ किस वर्ष लॉन्च किया गया था? प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च किया गया था? ऑन अप्रैल फर्स्ट 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था। श्वेत क्रांति के जनक के, का संबंध किसके साथ है? तो मिल्क प्रोडक्शन के साथ है। 1970 में श्वेत क्रांति का, श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी, मिल्क प्रोडक्शन के से इसका संबंध है। आगे देखिए, वेयर दूध, दूध के प्रोडक्शन से इसका संबंध है श्वेत क्रांति का, जो कि 1970 में स्टार्ट हुआ था, ये भी पूछा जा सकता है। Where is the headquarter of UNICEF? New York में यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है। उसके बाद पूछा गया स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में पहला स्थान कौन से शहर को मिला? तो इंदौर को पहला स्थान मिला। आरबीआई की स्थापना वर्ष किस, आरबीआई की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई है। आगे देखिए, भारत में कितने परमाणु रिएक्टर है? तो भारत में 22 परमाणु रिएक्टर है। भौतिक में दो बार नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? तो भौतिक में दो बार नोबेल पुरस्कार मिला है जॉन बर्डीन को। आगे देखिए, सुशील कुमार किस खेल से संबंधित है? तो सुशील कुमार कुश्ती से संबंधित है। सांबर झील का संबंध किस खेल के साथ है? तो सांबर झील का संबंध है राज्य किस राज्य के साथ है? तो राजस्थान राज्य के जयपुर के साथ है। भारत में कितने जलमार्ग है? तो भारत में 111 जलमार्ग है। डॉलर येन टका क्या है? तो डॉलर येन टका है, करेंसी है। PSU, PSU added in which amendment? तो ये सेकेंड संविधान संशोधन में इसको जोड़ा गया था पीएसयू को, पब्लिक सेक्टर। पीएसयू का फुल फॉर्म मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, ठीक है। अंडरटेकिंग, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग होता है, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय कब बना था? तो 1875 में बना था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अलीगढ़ यूपी का एक शहर है। First British, first British presidency in India कहाँ था? सूरत में था, ठीक है। फैट स्टोरिंग टिश्यू, जो कौन सा टिश्यू है जो कि फैट को स्टोर करता है? तो उसका नाम है एडीपोज टिश्यू, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो, देखिए दोस्तों, अगर साइंस में अच्छा मार्क्स लाना है तो मैं बता दूं, स्पीडी को आप लोग देखिएगा, स्पीडी से ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। जो इस उसमें मिसलेनियस करके दिया हुआ है, वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अंतिम के तीन चार पेज होंगे तो उसे देख लीजिएगा। मैं पेज नंबर बाद में आप लोग को बता दूंगा अगले वीडियो में, वहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। बुलंद दरवाजा क्यों बनाया गया था अकबर, बुलंद, बुलंद दरवाजा क्यों बनवाया गया था? अकबर द्वारा गुजरात विजय पर प्राप्त करने के लिए 1601 ईस्वी में इसको बनवाया गया था। अकबर बनवाया था, किस लिए बनवाया था? गुजरात पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में, मतलब उसकी स्मृति में 1601 में। तो ये पूछा जा सकता है और पूछा गया है, ठीक है ना। पूछा गया था क्यों बनवाया गया था, सिर्फ इतना ही पूछा गया था। बाकी इंफॉर्मेशन आपको आने वाले एग्जाम के लिए मैंने दिया। NSP, MSP release from which department? MSP release from Department of Agriculture and Cooperation, Government of India, minimum support price for Indian crops है एमएसपी। आगे देखिएगा, पंडित रमाबाई एक प्रतिष्ठित भारतीय समाज सुधारक व सामाजिक कार्यकर्ता है। इनका संबंध संस्कृत के क्षेत्र से है। तो ये पूछा गया था इनका संबंध कौन से, कौन से भाषा के क्षेत्र से है, तो संस्कृत हो जाएगा पंडित रमाबाई। और इनको पंडित रमाबाई को ही देश की पहली फेमिनिस्ट भी कहा जाता था, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है देश की पहली फेमिनिस्ट कौन थी, तो पंडित रमाबाई थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। जो पहला वंदे भारत, वंदे भारत एक्सप्रेस था वो कहाँ से कहाँ तक चलाया गया था, तो ये अभी पूछा जा सकता है। और इस बार अभी क्या पूछा गया कि पहले जो, जो दूसरा वंदे भारत एक्सप्रेस है वो कहाँ से कहाँ तक चला है, तो दिल्ली से कटरा, और जो पहला वाला चला था वाराणसी से दिल्ली तक। आगे देखिएगा, जो सेक्स रेशियो है इस बार की जनगणना में 2011 के जनगणना में वो कितना था, तो 943 से महिला पे 1000 पुरुष, ठीक है, 943 रेशियो 1000। आगे देखिए, हिंदू जो जो हिंदू विधवा होता है उसका रीमैरिज एक्ट कब आया था? तो 1856 में आया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं दोस्तों बता दूं, आने वाले शिफ्ट के जो भी क्वेश्चन होंगे आपको टोटली हिंदी में देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि काफ़ी बच्चों का प्रॉब्लम होता है तो मैं हिंदी में भी लाने का कोशिश करूंगा। अभी तो मिक्स है, बट आने वाले शिफ्ट के सभी एग्जाम, सभी क्वेश्चन जो होंगे हिंदी में होंगे। जी सेट थर्टी वन सैटेलाइट क्या है? तो थर्टी वन क्या है, जी सेट क्या है, सैटेलाइट है एक। आगे देखिए, भारत का सब, सबसे दक्षिणी बिंदु क्या है? तो इंदिरा पॉइंट है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया। आगे पूछा गया कि पीलिया का संबंध कौन सा, पीलिया कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो लीवर को प्रभावित, प्रभावित करता है पीलिया। आगे देखिए, यूएनडीपी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो यूएनडीपी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है। National technology day is celebrated on 11 मई, ठीक है, ये पूछा गया आपसे कि कब सेलिब्रेट किया जाता है, 11 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। उसका थीम भी मैं बता देता हूँ आपको, rebooting the economy, rebooting the economy through science and science technology and research translation title restart इसको बोला जा सकता है। तो रीस्टार्ट का फुल फॉर्म आप लोग देख लीजिएगा, रीस्टार्ट का फुल फॉर्म पूछा जाएगा आप लोग से, ठीक है, देख के जाइएगा। The name of the longest road tunnel कौन है? अटल टनल है, ठीक है, 9 किलोमीटर है लगभग, और मनाली से लाहौल स्पीति को जोड़ता है, ये देख लीजिएगा। उसके बाद कैपिटल ऑफ है, यहाँ पूछा गया कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया, तो सभी को पता है जकार्ता है। लास्ट ओलंपिक गेम में गोल्ड मेडल इन हॉकी किसको मिला? तो 1980 में किसको मिला था? नहीं, हॉकी में लास्ट ओलंपिक गोल्ड मेडल कब भारत ने जीता था? तो 1980 में जीता था। हेडक्वार्टर ऑफ डीआरडीओ कहाँ पे है? तो डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। उसके बाद टीएनटी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिएगा ट्राई, ठीक है, स्पेस देता हूं मैं, ट्राई नाइट्रो ट्यूलेंस, ठीक है, ये देख लीजिएगा। टीएनटी का फुल फॉर्म यहाँ मैंने लिख दिया है। आगे देखिए, which language use in computer, computer में कौन सा लैंग्वेज यूज किया जाता है? तो बाइनरी लैंग्वेज को यूज किया जाता है, जिसको मशीन लेवल लैंग्वेज भी बोला जाता है, बेसिक लेवल लैंग्वेज भी बोला जाएगा, ठीक है ना। टोटल मेंबर इन यूएनओ एक सौ तिरानवे, all data in computer store number. Akbar कब डाइड हुआ था? अकबर डाइड हुआ था सत्ताईस दस सत्ताईस अक्टूबर सोलह सौ पाँच को मृत्यु हुई थी, ठीक है। और कंप्यूटर में जो सभी प्रकार के डेटा होते हैं वो नंबर्स के फॉर्म में स्टोर किए जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, भारत में पहला राष्ट्रीय ध्वज 1906 में किस स्थान पर फहराया गया था? तो पारसी बगान चौक ग्रीन पार्क कोलकाता में। आपसे इसको सिर्फ कोलकाता याद रखना है, मैंने पूरा डिटेल आप लोग को बता दिया गया।
आगे देखिए, इनमें से कौन सा नोबल गैस है? तो नोबल गैस मैं बता देता हूँ, ये तो ऑप्शन के हिसाब से आपको लगाना था। ऐसे तत्व को शाही गैस भी कहा जाता है जो प्राकृतिक में अच्छा नोबल गैस है। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है, ये भी पूछा गया। भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसको माना जाता है? तो डॉक्टर वर्गे, वर्जे, वर्गीज कुरियन को माना जाता है। गोदावरी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तो त्रियम, त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र में। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो 2015 में की गई थी। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रस ऑक्साइड है। उसके बाद मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में हुई थी। उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण परीक्षण का नाम क्या था? तो ऑपरेशन शक्ति था। हेपेटाइटिस बी के किसके कारण होता है? तो वायरस के कारण होता है। पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे है? न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे है? तो तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन में है। उसके बाद यूएनएससी के गैर अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो 10 गैर अस्थायी सदस्य होते हैं यूएनएससी के। बॉक्साइट का सबसे पहला उत्पादक राज्य कौन सा है? उड़ीसा हो जाएगा। किस वर्ष में नीति आयोग ने महिला ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड की शुरुआत की थी? तो 2016 में इसकी शुरुआत की थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन कब किया गया था? तो 1928 में किया गया था, इंपॉर्टेंट हो गया। तमस पुस्तक के लेखक कौन है? तो भीष्म साहनी है। उसके बाद नवक के ये देखिएगा नव कल वेरा फेस्टिवल देखिएगा ये कहाँ का है? तो उड़ीसा का। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं थोड़ा कैपिटल में इसको लिख देता हूँ। ओफ, अब ठीक है, चलिए आगे देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 80 देखिएगा, which of the following is the first bank of India? Bharat का पहला बैंक कौन था? तो हिंदुस्तान बैंक था, बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, जो कि 1770 में बन के तैयार हुआ था। Who is the, who is the ICC cricketer of the year? तो ICC cricketer of the year कौन है? तो विराट कोहली 2020 में क्रिकेटर ऑफ द ईयर, ठीक है। MNREGA establish on which date? तो मनरेगा, मनरेगा स्टैब्लिश किया गया था 2006 में स्टैब्लिश किया गया था और 200 डिस्ट्रिक्ट को इसमें शामिल किया गया था मनरेगा के तहत, 200 डिस्ट्रिक्ट को इसमें शामिल किया गया था। और इसका जो प्रस्ताव रखा गया था सितंबर 7 2005 को रखा गया था और 2 फरवरी 2006 को, 2 फरवरी 2006 को इसको लागू कर दिया गया था 200 जिलों में, ठीक है। टोटल यहाँ पे 80 क्वेश्चन होंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन रिपीट हुआ था, जैसे मुझे लगता है पीलिया वाला एक क्वेश्चन रिपीट हुआ था और एक दो क्वेश्चन रिपीट हुआ था, जिसके कारण यहाँ क्वेश्चन का संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिल गया। बट अगर क्वेश्चन रिपीट होता है तो आप लोग को एक्स्ट्रा जानकारी मिल जाता है और जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता हूँ वो 100% जेन्युइन क्वेश्चन होते हैं और यही सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी गए होते हैं। तो अगर आप लोग को किसी भी तरह का डाउट होगा, कोई भी कमेंट होगा तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.